हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आप सभी का आज के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से कि ये जो बुक है यहाँ पे हम लोग Concise Inorganic Chemistry की जो बुक है वो हम लोग लेके आ गए हैं। ओके, अभी हम बात करते हैं कि ये Concise Inorganic Chemistry जो बुक है वो क्या होता है, कंसाइज इनऑर्गेनिक। ओके, तो यहाँ पे हम लोग बात करें कि आप अगर देखते हो कि जब आप ग्रेजुएशन में होते हो या पोस्ट ग्रेजुएशन में होते हो तो आपको इतने सारे टॉपिक्स आपको दिए जाते हैं Inorganic Chemistry के अंदर कि वो सारे के सारे टॉपिक्स आपको एक रेफरेंस बुक में नहीं मिलते। ओके, तो इसके लिए आप क्या करते हो, अलग अलग रेफरेंस बुक जाते हो, आप लाइब्रेरी से लेते हो। कभी कभी वो रेफरेंस बुक आपको मिलता नहीं है, एक ही कॉपी होने के कारण वो किसी और के पास चले जाता है। तो ऐसे समय में आपको क्या होती है, थोड़ी सी जो डिफिकल्टी है वो आपको महसूस होती है। ओके, तो इसके लिए हम लोग ने क्या किया है, यहाँ पे जो Concise Inorganic Chemistry की जो बुक है ये हमने ढूंढा है और आपके लिए यहाँ पे हम प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पे अगर आप इस Concise Inorganic Chemistry की बुक की बात करते हो तो इसके अंदर जो यहाँ पे जो टॉपिक्स है वो सबसे पहले आप देख लो, इसका जो कंटेंट है वो क्या क्या है, उसके बाद आप इसको डाउनलोड कर लेना। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे अगर आप देखोगे कि जो इसका पार्ट वन है, ओके, पार्ट वन में आपको देखोगे कि थेरोटिकल कॉन्सेप्ट एंड हाइड्रोजन, तो ये सबसे पहले यहाँ पे आपको टॉपिक दिया है। अगर आप थेरोटिकल कॉन्सेप्ट और हाइड्रोजन की बात करते हो तो इसके अंदर आपको क्या इंपॉर्टेंट है, ओके, सबसे पहले तो ये आपके मन में क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा जो एटॉमिक स्ट्रक्चर होता है ना पीरियोडिक टेबल का, वो सारी चीजें यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी। ओके, अरेंजमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा, सीक्वेंस आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे Heisenberg uncertainty principle, Schrodinger wave equation, तो ये सारी जो चीजें हैं वो आपको चैप्टर वन के अंदर देखने के लिए मिलेगी। चैप्टर टू की बात करें तो चैप्टर टू में अगर आप देखोगे कि आपके अगर आप सिलेबस से कंपेयर करते हो तो आपको यहाँ पे टाइप ऑफ बॉन्ड्स मिल जाते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पे ionic bond, covalent bond, oxidation number, coordination bond, double and triple bond, metallic bond and the metallic structure, metallic यहाँ पे melting point, conductivity, solubility, speed of reaction, तो ये सारी चीजें यहाँ पे आपको मिल जाती है जो आपके सिलेबस में होती है। ओके, उसके बाद चैप्टर थ्री जो आपका आयोनिक बॉन्ड है, आयोनिक बॉन्ड यानी एक तरह से सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड हम लोग कहते हैं जो आयंस आयंस के बीच में होता है। तो यहाँ पे आप कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में क्या आयोनिक बॉन्ड होता है, थ्री में क्या होता है, फोर में क्या होता है, सिक्स में क्या होता है, वो आपको देखने के लिए मिलेगा। ओके, यहाँ पे उसके स्ट्रक्चर के बारे में आपको पता चलेगा कि वो स्ट्रक्चर क्लोज पैकिंग है या नहीं है। ओके, वो सारी चीजें यहाँ पे आपको जानने के लिए मिलेगी। यानी एक तरह से आपको बहुत सारी जो चीजें हैं वो आपको इस सिलेबस से रिलेटेड है। ओके, यहाँ पे आप लेयर स्ट्रक्चर्स के बारे में आप देख सकते हैं अलग अलग। ठीक है, उसके बाद लेटिस एनर्जी क्या होता है उसके बारे में यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। ठीक है, उसके बाद एफ सेंटर, ये एक बहुत ही कमाल का जो टॉपिक होता है वो नहीं मिलता है बहुत जगह। ओके, इसके बारे में यहाँ पे आपको मिलने वाला है। उसके बाद यहाँ पे सेमीकंडक्टर एंड ट्रांजिशन ये आप देख सकते हैं, photovoltaic cells, transistor, micro उसके बाद ये फर्दर रीडिंग के लिए आप अलग अलग प्रॉब्लम्स को यहाँ पे आप सपोर्ट में ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद कोवेलेंट बॉन्ड में भी आपको सेम ऐसे ही आपको बहुत सारी जो चीज़ें हैं, चाहे आपका लेविस थ्योरी हो, ऑक्टेट रूल हो, उसके बाद सिडविक रूल हो, ओके, वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन हो, V S E P R theory हो, वो सारी चीज़ें मिलेगी। उसके बाद V S E P R theory के कुछ एग्जाम्पल आपको देखने के लिए मिलेंगे, चाहे आपका यहाँ पे बी एफ थ्री हो, अमोनिया हो, वाटर हो, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो आपको balance bond theory, B B T theory आपको देखने के लिए मिलेगी। हाइब्रिडाइजेशन के बारे में आपको यहाँ पे मिलेगा, सिग्मा एंड पाई बॉन्ड क्या होता है, उसके बाद मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल मेथड क्या होते हैं, अलग अलग कॉम्बिनेशन जैसे S S P, S P, P P, P D, D D, okay, ये अलग अलग ट्रांजिशन के बारे में आपको यहाँ पे पता चलेगा। अलग अलग मॉलिक्यूल्स के, डायटोमिक मॉलिक्यूल्स के बारे में यहाँ पे आप जान सकते हो, चाहे आपका हाइड्रोजन हो, ओके, हीलियम हो, उसके बाद लिथियम हो, बेरिलियम हो, बोरोन हो, कार्बन हो, नाइट्रोजन हो, ऑक्सीजन हो, ये सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे आपको प्रॉपर तरीके से मिलने वाला है सब चीज़, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप मेटेलिक बॉन्ड्स के बारे में पढ़ सकते हो, जो आपका पूरा मेटेलिक बॉन्ड जो एक ट्रांजिशन सीरीज होता है उसके अंदर जितने भी मेटल्स हैं उसके अंदर किस तरह की बॉन्डिंग होती है वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको जानने के लिए मिलेगी, ओके। उसके बाद जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट, जैसे साइज ऑफ एटम क्या होता है, साइज ऑफ आयन क्या होता है, okay, problem with the ionic radius क्या होता है, ट्रेंड इन आयोनिक रेडियस क्या होता है, वो सारी चीजें यहाँ पे आपको जानने के लिए मिलेगी। Ionization energy, electron affinity, Born Haber cycle, polarizing power and the polarizability, okay, electronegativity, ये सारी चीजें यहाँ पे आपको जानने के लिए मिलने वाली है। मेटेलिक कैरेक्टर क्या होता है वो जानने के लिए आपको मिलेगा, ठीक है। तो आप सोच सकते हो कि कितने सारे जो टॉपिक्स है आपके सिलेबस से रिलेटेड है। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के बारे में यहाँ पे आपको जानने के लिए मिलेगा और वो भी बहुत डिटेल के अंदर, ओके। तो आपको तो ये पता चल गया कि ये बुक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, हाइड्रोजन एंड द हाइड्राइड्स, इसके बारे में यहाँ पे आपको मिलेगा, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप एस ब्लॉक के बारे में आप देख सकते हो। ये जनरली आपको एस ब्लॉक के लिए आपको अलग से जो बुक है वो रेफर करनी पड़ती है, लेकिन यहाँ पे आपको ये यहीं पे मिल रहा है, ओके। उसके बाद एस ब्लॉक में जो आपका सेकंड ग्रुप है अल्कलाइन अर्थ मेटल, उसके बारे में यहाँ पे आपको मिलने वाला है पूरी जानकारी, ठीक है। तो एक तरह से हम लोग कह सकते हैं कि ये जो बुक है ये बहुत ही कमाल की बुक है आपके लिए। अगर आप Inorganic Chemistry को बहुत डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो आपको यहाँ पे सभी चीज़ें बहुत आसानी से मिल जाएगी, बहुत प्रॉपर तरीके से मिल जाएगी। और इसमें से मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स है वो आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आते हैं रिलेटेड टॉपिक्स, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, ओके। अभी हम बात करते हैं कि इस बुक को आप किस तरीके से आप एक्सेस कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि सबसे मेन तो यही होगा कि आपने इतना बड़ा वीडियो देखा, ओके, आप सोचोगे कि अगर हम इसको डाउनलोड नहीं कर पाए, क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं वीडियो बनाते हैं और बोलते हैं कि आप हमें डीएम करो, ये करो, वो करो, तो ये हमारे पास नहीं है, ओके।
आप क्या कर सकते हो, इसको डाउनलोड कर सकते हो। आपको सिंपली हमारा टेलीग्राम पे जाना है, ओके, वहाँ पे आपको ज्वाइन करना है और वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। या फिर आपके पास एक और ऑप्शन है कि आप इसको डायरेक्टली आप इसको डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पे आपको इसका जो डायरेक्ट लिंक है, ओके, डाउनलोड का, वो आपको दे दिया जाएगा। वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो वैसे ही आपको जो डाउनलोड का ऑप्शन होता है वो आपको शो करने लगेगा। ओके, तो ये आपके पास बहुत ही एकदम सिंपल सा आपके पास मेथड है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये जो वीडियो है यहाँ पे खत्म करते हैं हम लोग। अगर आपको फिर भी कुछ डाउट होगा तो आप लोग प्लीज हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। आप चाहो तो हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे आप मैसेज भी कर सकते हो हमें, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर लो और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो। थैंक यू सो मच आप सभी का। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।